नमस्कार, आप देख रहे हैं News NETWORK TODAY. मैं जावेद अंसारी अशोक मौर्य के साथ। आज बात आंखों की। जी हां, उम्र के साथ ये चीज जो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं ये सबके पास पहुंच जाती। क्यों? एक बड़ी वजह यही जानने समझने के लिए आज हम मौजूद हैं रीवा के प्रसिद्ध नेत्र चिकित्सक डॉक्टर अरुण अग्रवाल जी के पास। डॉक्टर साहब, News NETWORK TODAY से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
जैसा कि मुझसे कई लोगों ने यह सवाल पूछा, मोतियाबिंद आखिर होता क्यों है, उम्र के साथ मोतियाबिंद क्यों होता है, आंखों को कम क्यों दिखाई देता है। आज हम आंखों को लेकर तमाम तरीके की लोगों की शंकाओं का समाधान करेंगे। डॉक्टर साहब से जानने समझने की कोशिश करेंगे मोतियाबिंद या आंखों की समस्याएं उम्र के साथ क्यों होती हैं। डॉक्टर साहब, उम्र के साथ आंखों की समस्याएं क्यों?
ये एक नेचुरल प्रोसेस है और समय के जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे आंखों में भी असर पड़ता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि मोतियाबिंद हो जाए, लेकिन आंखों में कमज़ोरी आ, आ ही जाती है किसी न किसी तरह की। और या तो उसका निदान चश्मा है और या तो फिर अगर आंख में मोतियाबिंद हो गया है तो फिर उसका ऑपरेशन से ही इलाज संभव है।
उम्र के साथ दो तरीके की, जैसा डॉक्टर साहब ने बताया, या तो सबसे बड़ी समस्या है आंखों के ऑपरेशन की या चश्मा। डॉक्टर साहब, हमारे दर्शकों को जरा समझाइए ये मोतियाबिंद आखिर होता क्या है और कितने तरीके का होता है।
ये मोतियाबिंद <clears throat> एक तरह की अवस्था के कारण से आँख का जो लेंस होता है उसमें सफ़ेदी आ जाती है। साधारणतः आँख आँख का लेंस जो होता है वो पारदर्शी होता है, लेकिन उम्र के कारण से ये अपारदर्शी हो जाता है, ओपेक हो जाता है, तो जिसके कारण से आँख में पर्दा पड़ जाता है और मरीज़ को दिखाई पड़ना बंद हो जाता
डॉक्टर साहब, जैसा कि जब आप लोग आप आंखों का मोतियाबिंद का ऑपरेशन करते हैं तो लेंस लगाते हैं, ये लेंस किस तरीके से काम करता है? लेंस बेहतर होता है या चश्मा?
है। ऑपरेशन के बाद में अगर मोतियाबिंद है तो लेंस, अब आजकल पहले चश्मे वाला ऑपरेशन किया जाता था, लेकिन अब नई टेक्नोलॉजी आ गई है, नई पद्धति आ गई है, तो उसमें आँख में लेंस लगा देते हैं। ये लेंस बिल्कुल वैसे ही काम करता है जैसे कि नेचुरल लेंस होता है, आँख का नॉर्मल लेंस होता है, उस तरह से काम करता है। और इसमें मरीज़ को बिल्कुल ऑपरेशन के अगले दिन ही बहुत अच्छा दिखने लग जाता है।
डॉक्टर साहब, एक अंतिम सवाल, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है, ख़ास तौर से पैंतीस से चालीस की उम्र के लोगों के लिए दिमाग में एक बात आती है, हम ऐसा क्या सावधानी बरतें, खान पान में किस तरीके से ध्यान दें कि हमारी आंखों को चश्मे की ज़रूरत ना पड़े, मोतियाबिंद ना हो।
इसके लिए खान पान का ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। और अगर हम संयमित जीवन जिएंगे और संयम के साथ में अपना भोजन लेंगे तो भोजन में हरी सब्जियां, दाल और फल फल फूल ये सब चीज़ अगर खाएंगे और अपना नियमित व्यायाम करेंगे, हम अपने शरीर को हेल्दी रखेंगे तो आँखों में किसी प्रकार की इस तरह का विकार होने की संभावना कम रहती है।
ये थे हमारे साथ प्रसिद्ध नेत्र चिकित्सक डॉक्टर अरुण अग्रवाल, जो साफ तौर से बता रहे थे संयमित जीवन, खान पान। आज के इस आधुनिक युग में खान पान बहुत सारी बीमारियों की वजह होती है, उसमें भी एक होती है नेत्र। साथ ही आपने बेहतर तरीके से समझाया मोतियाबिंद क्यों होता है और उसका क्या इलाज होता है।
घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना और अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखिए। अपने मेजबान जीशान जावेद को दीजिए इजाजत। नमस्कार।